विद्यार्थी व युवा वर्ग ही समाज को नई दिशा दे सकता है, जिससे उसके कुछ कर्तव्य बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। भारत की आंतरिक स्थिति और विद्यार्थी का कर्तव्य। भारत की आंतरिक स्थिति वर्तमान में शोचनीय है और विश्व वातावरण भी इसके प्रतिकूल है। यहाँ कानून और व्यवस्था चौराहे पर औंधे मुँह पड़े सिसक रहे हैं। आतंकवादियों और समाजद्रोही तत्वों के वर्चस्व ने भारतीय जीवन को आतंकित तथा मूल्यहीन कर दिया है। भारतीय नागरिक के जीवन का मानो कोई मूल्य ही नहीं। दूसरी ओर महँगाई की मार इतनी ज़बरदस्त है कि वह भारतीय जीवन को नंगा भूखा बनाने पर तुली है। राष्ट्रीय दल दलीय स्वार्थ के पंख से उभर नहीं पाते, उभरे तब जब उन्हें देश हित नज़र आए। राष्ट्रीय सरकार आज विविध प्रांतीय दलों की बैसाखियों पर चल रही है। अर्थतंत्र चरमरा रहा है। राष्ट्रीय चरित्र तथा नैतिक मूल्य कहीं पाताल लोक में छुपे बैठे हैं। छात्र का कर्तव्य मात्र विद्या अध्ययन नहीं, राष्ट्र की विषम परिस्थितियों में विद्यार्थी का कर्तव्य क्या हो सकता है? क्या उसका कर्तव्य केवल अध्ययन करना और देश की विषम स्थिति से आँखें मूंद लेना हो? क्या विद्यार्थी का कर्तव्य समाजद्रोही तत्वों और आतंकवादियों से निपटना हो? क्या विद्यार्थियों का कर्तव्य देश की महँगाई को रोकना हो? कदापि नहीं। जिस देश का विद्यार्थी इन विषमताओं के विरुद्ध कमर कसकर खड़ा हो तो समझ लीजिए भारत गृह युद्ध की अग्नि में जलकर भस्म हो जाएगा। सिर दर्द दूर करने के लिए सिर कटाने का उपाय ऐसा। विद्यार्थी का यह कर्तव्य सूखे भूसे में दिया सलाई जलाने के समान होगा। दूसरी ओर देश की विषम स्थिति की अवहेलना करके मात्र अध्ययन कोई कर्तव्य समझना भी छात्र की भूल है। यह राष्ट्रीय आचरण के विरुद्ध है। आँख मीच लेने से कबूतर बिल्ली से बच तो नहीं पाएगा। बम के विस्फोट में या आतंकवादियों की अंधाधुंध गोली वर्षा में मरने वाला स्वयं विद्यार्थी भी हो सकता है और उसके परिवारजन भी। कीचड़ से बचकर यदि कोई चले भी तो तेज चलने वाले वाहन उसके वस्त्रों को तो मैला करेंगे ही। फिर विद्यार्थी राष्ट्र की इन समस्याओं के प्रभाव से अछूता कैसे रह सकता है? तीसरी ओर क्या विद्यार्थी को विद्या मंदिरों को ताला लगवाकर सक्रिय राजनीति में कूद पड़ना चाहिए? शायद सरकार की इच्छा भी यही है, क्योंकि मतदान की आयु अठारह वर्ष करने की पृष्ठभूमि भी यही है। सरकार अठारह वर्षीय युवक को विवाह का दायित्व संभालने के योग्य नहीं मानती, पर देश का दायित्व निर्वाह करने योग्य समझती है। यह कैसी विडंबना है और अंतर्विरोध है। ऐसा करना विद्यार्थी के ज्ञान द्वार तो बंद कर देना होगा, इसलिए विद्यार्थियों द्वारा विद्याध्ययन का काम अबाध गति से चलता रहे, यही विद्यार्थी का प्रथम कर्तव्य है। विद्या विद्यार्थी के निमित्त अपने को समर्पित समझे, यह उसका दूसरा कर्तव्य है। नियमित रूप से कक्षाओं में जाए, एकाग्रचित होकर गुरु द्वारा पढ़ाए पाठ को सुने, घर से करके लाने को दिए गए कार्य की पूर्ति पर बल दे, पढ़ाए गए पाठ का चिंतन मनन करे, अधिकाधिक अंक प्राप्ति के लिए निरंतर अध्यवसाय करना अपना कर्तव्य माने। असामाजिक तत्वों के विरुद्ध समाज में जागरूकता लाना। वर्तमान भारत में राजनीतिकों, नवधनाढ्यों, तस्करों और असामाजिक तत्वों का बोलबाला है। ये सभी कानून की पकड़ से दूर है। पुलिस स्वयं इनकी रक्षक है, इसीलिए यथासंभव इनसे बचना चाहिए। ये तत्व शिकायतकर्ता विद्यार्थी को जीवन दान दे देंगे, यह नामुमकिन है। ऐसी परिस्थिति में विद्यार्थी दूरभाष के सार्वजनिक केंद्र से या सक्षम अधिकारी को अनाम पत्र लिखकर इसकी सूचना तो दे ही सकता है। संपादक के नाम गलत नाम से पत्र लिखकर उस देखी घटना को सार्वजनिक तो कर ही सकता है। विद्यार्थी भी समाज का वैसा ही अंग है जैसे अन्य नागरिक। समाज की उन्नति में ही उसकी भी उन्नति है।
इसीलिए वह समाज विरोधी तत्वों से सचेत रहे। तीन से चार की टोली में घूमते हुए जेब कतरों को पकड़कर पुलिस आभूषण छीनते, बटमार को पकड़कर पुलिस को थमा दे। किसी स्थान पर कोई संदेहास्पद वस्तु देखता है तो सौ नंबर को फ़ोन कर दे। यहाँ तक तो विद्यार्थी को अपना कर्तव्य समझना चाहिए। असामाजिक गतिविधियों से स्वयं को अलग रखना। भारत के महान राजनीतिकों ने 18 वर्षीय विद्यार्थी को मत अधिकार देकर दूषित राजनीति के कीचड़ में घसीट ले। कोई बात नहीं, वह कीचड़ में कमल पैदा करने का प्रयास न करे। कीचड़ में कमल पैदा करने का अर्थ होगा सक्रिय राजनीति में प्रवेश। हाँ, कीचड़ को सुखाकर समतल भूमि बनाना उसका कर्तव्य है। वह राजनीतिक जुलूस प्रदर्शनों में भाग लेने से बचे, तोड़फोड़ और राष्ट्रीय संपत्ति के विनाश से दूर रहे, नारेबाजी और अराजकतापूर्ण वातावरण निर्माण का सहयोगी न बने। दूर खड़े रहकर दर्शक बनने में उसकी सार्थकता है और चुनाव में मतदान राष्ट्र के प्रति कर्तव्य पालन है। विद्यार्थी जीवन विद्या प्राप्ति का काल है। विद्या का अधिकाधिक उपार्जन करना छात्र जीवन का लक्ष्य है। इसके लिए उसे किताबी कीड़ेपन से ऊपर उठना होगा। ज्ञान को ज्योति जिस ओर से आए उसका अभिनंदन करना होगा। समाचार पत्र, पत्रिकाओं, टीवी देखना और रेडियो से नई जानकारी प्राप्त करना उसका कर्तव्य। इसी प्रकार देश विदेश की गतिविधियों की जानकारी प्राप्त करना भी उसका फर्ज है। सांप्रदायिकता से दूर रहना। आज भारतीय समाज सांप्रदायिकता और जातीयता की आग की लपटों में झुलस रहा है। उसका एकमात्र हल है मानव मात्र में अपनी ही आत्मा के दर्शन। मानव की समानता का बोध विद्यार्थी जीवन में यदि व्यक्ति में यह भाव जागृत हो जाए तो सांप्रदायिकता की जड़ ही उखड़ जाएगी। अतः विद्यार्थी का कर्तव्य है कि वह अपने सहपाठियों में जातिवाद, वर्गवाद, प्रांतवाद, संप्रदायवाद की दुर्गंध को न फैलने दे। भ्रातत्व की सुगंध से अपने विद्यालय के वातावरण को सुगंधित रखे। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर ने देशवासियों का ध्यान तीन कर्तव्यों के आकर्षित किया है। ये ही कर्तव्य विद्यार्थी के भी हो सकते हैं। अपने देश की कमियों, खराबियों की सार्वजनिक चर्चा न करें, अन्य राष्ट्रों की तुलना में उसे हीन न बताएं। इससे देशवासियों का मनोबल बढ़ेगा, उन्हें राष्ट्र की शक्ति का बोध होगा। दूसरी ओर देश के सार्वजनिक स्थानों को स्वच्छ रखने, वाणी में मधुर बोलने तथा व्यवहार में शिष्टता देश के अंतःकरण को सुंदर बनाएगी। तीसरी ओर देश के हित में यह जरूरी है कि हम अपने वोट का प्रयोग अपने विवेक से करें, न कि जाति, संप्रदाय या लालचवश। धन्यवाद। जय हिंद।